हेलो दोस्तों वेलकम टो स्टार का स्टेटी पैंट स्वागत करते हैं आप साब का इस यूटीव चैनल पर दोस्तों इस वीडियो जो हम लोगों देखने वाले हैं क्लास 12 वालोग के लिए 100 मार्ग सिंदी लेंग्वेश विपर का चाहिप आर्ट साइन्स कोमाश त्यों स्ट इंपोर्टेंट कोशन मैंने वहाँ पर आप लोगों को बताएं इस कोशन के अलावे और भी कोशन का प्रैक्टिस कीट करना चाहरे हैं बिल्कुल लिटेस्ट पैटन पर दोस्तों 2020 के बूर्ट प्रिक्षा के लिटेस्ट पैटन पर आप सभी के लिए यहां पर चेप्टर हो रहा है और आप लोगों के लिए ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट भी जल से जल्द हम लोग के माध्यम से लेकर आने वाले ठीक है तो आप लोगों के लिए बस एक रिक्वेश्ट है वीडियो को सीर जरूर कीजएगा दोस्तों ठीक है और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए यहां पर नांबर सी सबसे पहले हम लोग नांबर सिंग के बारे में जीवनपरिचा जानते हैं नामबर्शिंग कौन थे कहां जिनम हुगा और नार्षिंग का जेनम हो परानसी में जियनपूर नामा गौ में हुआ था कब 8 जुलाई 1937 को यह महत्पूर्ण है दोस्तों पूछा जाता है कि डॉक्टर नामवर्शिंग का जनम कब हुआ था और कहां पर हुआ था यह आप लोग याद रखेगा ठीक है फिर पूछा जाता है कि इनकी माता का नाम क् आम वर्शिंग आब नागर सिंग्स फिर बात करता है इन्हों अपने प्रात्मिक शिक्षा उत्तर-प्रदिष के अवाजब्वाजबूर नामवर्श्ग में प्राप्थ कि ग इसलिए डॉक्टर नामबर सिंहावे पहले लगा हुआ है इसको जरूर ध्यान देखिए दोस्तों और मैं आप लोग को उसके रजनाई भी बताऊंगा नाटक जो इन लिखें हैं दोस्तों कुछ कहानी वह भी पूछा जाता है आप लोग से ठीक है फिर बात करते हैं कि उने सो तिरानवे में ये कासी हिंदू बिस्विद्यले में और अस्थाई ब्यक्ता बने तथा उने सो उनसर साथ में सागर बिस्विद्यले में असिस्टेंस प्रोफेसर के रूप में कार्ज भी गिया है अगर आप किसी भी सवाल में अटग गए हो या आपसे स्वल्ब नहीं हो पा रहा है बस आपको उस कोश्चन का फोटो लेना है इस को क्रॉप करना है और पांस सकेंड के अंदर आपको उस कोश्चन का वीडियो सलूचन मिल जाएगा फिर चाहे आपका कुश्चन पर पढ़िए कोटा के बेस्ट फैकेल्टी से जैसे जीवी सर अकांचा मैं प्रिंसर जैसे टॉप टीचर से पूरी पढ़ाई होगी डॉटनट एपर तिन क्रोर से जैदा बच्चे डॉटनेट एपर पढ़ाई कर रहे हैं तो आप भी जाइए और डॉनलोड की जिए डॉ कोशन रहता है तो यहीं से कोशन रहता है इस तरह के कोश्चन ठीक बीच से इन्होंने 1967 में त्रेमासिक पत्रिका अलचुना का संपादन किया यह भी पूछा जाता है और इन्होंने 1970 में जूदपूर विश्वेदयले में हिंदी विभा के अध्यक्ष पदपर प्रोफेसर के रुप में कार्ज किया तत पहस्चात उसके बाद यहां पे 1974 में कुछ समय के लिए यह कनहिया लाल मनिक लाल मुनसी हिंदी विद्यापीट आगरा के निदेशक रहे हैं तथा जे एन्यू में भारती भासा केंद्र में हिंदी के प्रोफेसर पद पर अपनी सेवाय भी द सेवा मुक्ति के होने के बाद भी उनको पांच साल दोबारा रखा गया उन्होंने राजा राम मोहन राय लैविरेरी फाउंडेशन के अध्यक्ष का काजवार संभाला उन्हें 71 में डॉक्टर नामबर सिंग को कविता के नए परतिमान पर साहित अकादमी प्रुसकार भी परदान किया गया तो यह आप लोग यहाँ पर जीवनी परिचा के बारे में देख सकते हो ठीक है बहुत इंपोर्टेंट था अब बात करते हैं दोस्तों इनके दोरा कुछ ललित निवांद ब्याख्यान संग्रा सक्ष्तकार संग्रा यह सभी लिखे गए हैं तो यह आप जरूर याद रखेगा चलिए बात करते हैं साहित्य के रचनाय के बारे में जो अलोचनाय है इनके हिंदी के विकास में प्रसंब और प्रभंस का योग चायाबाद आधुनिक साहित की प्रवितिया प्रित्वी राजकासों रासों की भासा इतिहास और अलोचना फिर आते ह कहानीं कहानी में नई कहानी यहादै, यहाँ प्र शूट के हैं, नई कहानी दूसरी परमपरा की खोज, कविता, के नए, परतिमान, वाद, विवाद, संबाद, ब्यक्ति, वेंजग, यह सभी क्या है दोस्तों इनकी कहानी है कुछ ललितनीवंद भी लिखे हैं यहां पे बकलम, खुद, ठीक है बयाक्यान संग्रह भी लिखे हैं अलोचा के मुख से सक्स्तकार संग्रह भी लखे हैं कहना नहोगा इसके अलावा इन्होंने अनेक पुस्तकों का भी संपादन किया है तो ये था दोस्तों जीवन परिचया और उनके दोरा कुछ लिखे गए यहाँ पे अलोचना, कहानी, ललितनी वंद, ब्याख्यान संगरा और साक्स्तकार संगरा इसको आप लोग ज़रूर अच्छे से याद रखिए, चलिए नेक्स्ट कोशन यहाँ पे देखते हैं दोस्तों हम लोग परगित और समाज कहा है, अब हम लोग कुछ इनके जीवन परिचया के बारे में जान लिया इनके लेखा के बारे में जान लिया, परगित और समाज चेप्टर का अब इस पे कुछ दारी जो आप लोग के बूर परिखार के कोशन पूछे के हैं प्रिवियस यर्स में वो कोशन मैं आप लोग कहां बताने वाला हूँ, ठीक है इसके हलावे दोस्तों आप लोग को कम से कम 20 से 25 मोरल सेट में आप लोग को दूँगा क्योंकि आप लोग को पता है कोचिंग कलासेज बंद है आप सभी के लिए चैनल काफी हेलफुल रहेंगे दोस्तों खास करके objective, मतलब झातरों, के लिए, मतलबEE अगजाम के लिए आप लोग सब्जेक्टिव भी कोशन भी दूँगा दोस्तों एक्जाम से पहले पहले ठीक है तो बनन रहेंगे दोस्तों बहुत ही important ये चैनल होगा अप सभी के एकजाम के लिए बहुत सारे चात्रे पिछले साल भी है यहाँ से काफी सारे अच्छे नंबर्स राप्त किये हैं मैं कुछ करवा देता हूं दोस्त आप लोगों के लिए अब्यक्टिब का काफी सारे कौशन का प्रैक्ट्रिश करवाता हूं यहां पे का जनम को कभ हुआ था दोस्तों यह भी आप लोग याद रखेगा उत्तर प्रदिस के इलाहबाद में यहाँ पर हुआ था ठीक है तो यह आप लोग याद रखेगा यहाँ पर दूसरा कोशन है दोस्तों अभी जर्श्ट हम लोग पढ़े हैं कि नामबर सिंग के जिवनी पर दोस्तों किस कृति पर मिला है इसको कविता के नए पर्दिमान पर यह पूछा जाता है दोस्तों याद रखेगा आप लोग बहुत ही इंपोर्टेंट यह कोशन था तीन नमर है कि परगित और समाज क्या है देखिए अभी निबंध अलोचन और पन्यास या फिन में से देखा हुआ लग शुरी नामबर सिंग के दौरा याद रखेगा तीन का उप्सन नमर यहां पर राइट हो जागा चार नमर अपसन यहां पर है क्वेश्चन कि नामबर सिंग के गुरु कौन थे तो यह गुरु मानते थे दोस्तों किन को नामबर सिंग यह जारी परसाद दिवेदी रामचंद्र शुक्र महावीर परसाद दिवेदी यह फिर अजार चतुर सिंग यह जारी परसाद दिवेदी को अपना गुरु मानते थे दोस्तों तो याद रखेगा है आप पर नामबर सिंग के गुरु कौन थे तो हजारी परसाद दिवेदी जी नेक्स्ट को कान वा था भी जैस्ट न लो पढ़े हैं जीवनपूर में कहां पर उपा था जीवनपूर में सूरी जीवनफiele नाद रखेगा चले नेग्स Qeo util तरिया फी नमर किछ पत्रिका के शंपाधा करें क्छस न लो पढ़ है इन के जीवन परिचाय में कि नामबर सिंग किस पत्रिका के संपादग रहे हैं तो यह रहे हैं दोस्तों यहाँ पर आलोचनाके किसके आलोचनाके तो सीवत यहाँ पर साथ का अप्सन नमर C नेक्स्ट कुर्शन आठ नमर देखते हैं कि परगित आतमकता का अर्थ अलोचको के दिश्टी में क्या है तो परगित आतमकता का अर्थ अलोचको के दिश्टी में जो है यह आपका यहाँ पर आइटेंसर हो जागा एकांत गीत क्या हो जागा एकांत गीत चलिए नव नमर द लिखा गया जिनका नाम है बकलम खूझ ठीक है यहां पर दोस्तों हम लोग कितने कोशन किया है टोटल नौ कोशन किया है जो आपको नामर सिंग के दूरा लिखा हुआ परगित और समाज पूछा जाता है दोस्तों इस तरह के कोश्चन इस चप्टर से यह आप लोग याद र है ज ποशन दोस्तों तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राब कर लिए बीडियो पशब्सEl, पुला करना और राइक्तर पाने के लिए बीडियोकर में लिंक दिया गया दोस्तों विपसाइट का जहां सभी सब्जेट का चेप्टर बाइज अब्जेक्टिव सब्जेक्टिव देखने को मिल जाएंगा तो जाके आप रोग प्रैक्टिस एट किजिए मिलते हैं एक्स वीडियो में देखते रहे हैं